आज हम इस सेशन में पेज नमबर 128 स्टार्ट करेंगे सो पेज नमबर 128 अगर आपने लास्ट पेज देखा होगा 127 उसका जो हमारा लास्ट टॉपिक था विच विच वॉज शेप्स वर न ओपन बॉक्स तो उसमें हमने डिसकास किया था कि पेज 46 पे जो हमारे पास ये सारी इन शेप्स में से अगर हम इनको कट आउट करेंगे तो कुछ शेप्स हैं जो कि एक ओपन बॉक्स बन जाएंगी करेक्ट चो अब हमें देखना है कौन सी शेप उपन बॉक्स बनेंगी कौन सी नहीं सो 128 पे देखो देखो देगल इस एंग आई कन में बोक्स इस देख यह वी हाफ इस शेप सबसे पहले इवली शेप हमें दिख रही है इसका ट्राइ करते हैं उपन बॉक्स बनाने का सो देखो यहां से इसके अगर फोल्डिंग को लें सो अब देख सकते हो इस तरह से एक हमारे पास बॉक्स बन जाएगा यह हमारे प मारे पास एक बॉक्स अच्छे से बन पा रहा है तो डाटबिस इस शेप में बन रहा है नेक्स हमारे पास है झायाग में इसको फोल्ड करके देखते हैं अगर मैं इसको फोल्ड करूँ इस तरह से यह बन जाएगा यह जाहें तो अगेन बॉक्स बनाने की कोशिश करते हैं, तो यह हमने फोल्डिंग लिए, ना ओ, अब अगर इसकी हम कोशिश कर रहे हैं, शेप बनाने की, तो वो नहीं बन पारी, क्योंकि हमारे पास यह वला जो फ्लाप है, यह एक्स्ट्रा आ रहे है, क्योंकि ना तो यहां पे है ना यहां पे है ओपन बॉक्स का मतला गर मैं इसको फोल्ड भी करो तो वो ओवरलाप कर देगा तो ना तो मेरे पास बॉक्स में इस तरफ कुछ है और ना ही इस तरफ मतला इस शेप से ओपन बॉक्स नहीं बन पाएगा सिमिलरली लास्ट इस शेप पे देख लेते हैं तो यहां इस शेप बनाने की कोशिश करेंगे तो आप इस तरह से बना लो अगयने आपके पास जो फ्लाप बचेगा वो ओवरलाप करेगा ना यह यहां से बॉक्स बंद हुआ ना यहां से ओपन बॉक्स हमें एक साइट से नहीं बना अब हमें करना क्या है फाइंड आउट विच ओफ दी अधर एच शेप चार शेप का मैंने आपको दिखा दिया बाकी की जो रिमेलिंग एट शेप्स हैं आपको उनको ट्राइ करने तो सेम चीज करना अगें आप क्या करोगे सब का कट आउट से कालो और उसको कर कि देख लेना सो वह आपका होगा आप उसको करो खुद कटिंग करके देखो सो नाव वील मॉव तो दी नेक्स टॉपिक विच इस बॉक्स अड बॉक्स अड बॉक्स अब जितने भी बॉक्स सारे क्यू नहीं होते कुछ क्यू बॉइड हो सकते है मतलब उनकी शेप जो है नहीं रेक्टांगल में हो सकते हैं सिमिलरली कोई बॉक्स स्कुलर अपने देखा होगा जो हम जब बेडमिंटन खेलते तो राकेट के साथ जो शेटल जो होती है तो उसमें क्या होता है एक स्कुलर बॉक्स आता है उसके अंदर वो सारी होते है वो ना तो स्क्वार बॉक् एक डिफ्रेंट शेप है ना तो वो बोर रहे है कि ऐसा नहीं कि चितने भी बॉक्स जोंगी सारे क्यूब होते हैं सो हैरा सम डिफ्रेंट काइंड ऑफ बॉक्स माच्च दी शेप ऑन दी लेफ विट ऑब बॉक्स इंटू विच इंटू विच एट विल बी फोल्ड़ तो अब यहां पर देखो इमेज में देख सकते हैं अब हमें उपर कुछ बॉक्स दे रखें और नीचे बता रहा है कि यह यह शेप है हमें मैच करने सो मैं यहां पर आपके रहे पिच्च्छ ड्रो कर देती हूं ताकि समझाना जादा असान हो जाए So now here are the boxes और यहां पर है कि अगर हम उन बॉक्स को unfold करेंगे तो वो किस तरह से होगे तो हमें करना है मैच अगर हम फर्स देखें तो यह बहुत सिंपल सा है देखो एक rectangular पार्ट बन रहा है और उसी के साथ एक triangular पार्ट है तो यहां पर अगर मैं यह बला देखो तो यह जो प इसको unfold करेंगे तो इस तरह से होगा नेक्स यहां पे जो है यहां पे circular पार्ट और एक यहां पे triangle बन है तो देखो यह जो है इसकी cutting किस तरह से अगर मैं इसको ऐसे पकड़ की fold करो तो यह एक triangular box इस तरह का box बना पाएगा so means इसको हम match कर देंगे इस से मतलब यह unfold होके इस तरह से आएगा next यह वाला जो है अब इसमें क्या है एक base है और ऊपर एक pyramid की तरह triangle की तरह बना हुए तो अगर मैं इस वाली particular shape की बात करूँ तो ऐसे अगर आप यहां पे East Delhi side की होगे तो आपने देखा होगा यहां पे एक बहुत famous है singular switch and वहां पे जो cakes मिलते हैं उनकी packing इसी तरह से होगे cake place किया जाता है and packing को इस तरह से चारों साइड से थोड़ी सी circular way में दी जाती है तो यहां पी देखो यह जो part है यह पूरा क्या करेगा this part यह उपर आएगा और इस तरह से एक box बना लेगा तो मतलब इस वाल तो मैं आपको दिखा भी सकती हूँ अगर आपके पास इस तरह की कोई square cutting तो simply आपको क्या करना है अगर हम इसको इस तरह से fold करेंगे तो हमारे पास एक circular box आ जाएगा अगर हम इसको उपर नीचे cover कर दे तो यह box बन जाएगा है ना तो इस तरह से यह वाला जो है इसका simply य हुजाएगा ओके शो यह था हमारा हमने यह पर मैच कर लिया नाओ यूव तो दी नेक्स पेज बाटिन दी नू विडियो विडियो अलसो इफ यह वेवें शब्सक्राइब दी चानल प्रीस मेक शॉर तो सब्सक्राइब दी चानल और आपको यह यह बाट बच्चे जो मेर दी नेक्स विडियो